Hello friends, welcome back to my channel. मैं Manisha और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी dahi se facial करना। इसको करने से चेहरे पर से दाग धब्बे दूर होंगे, चेहरा स्पॉटलेस ग्लोइंग हो जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को SCRIBE कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। वीडियो अच्छी लगे तो इसे LIKE और SHARE करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फेस को क्लीन करने के लिए लेना है एक चम्मच दही, एक चम्मच नींबू का रस। इन दोनों को अच्छे से मिला लेना है। दही के यूज से चेहरे पर से गंदगी, धूल मिट्टी सब अच्छे से क्लीन हो जाता है। इसे अपने फेस पे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद एक से दो मिनट तक हल्के हाथों से मसाज करें। दही से चेहरे को क्लीन करने से सनटैन की प्रॉब्लम दूर होगी, दाग धब्बे हैं तो वह इससे दूर होगा, फेस को अच्छे से क्लीन करता है। इसे मसाज कर लेने के बाद अपने फेस को क्लीन करना है। इसके लिए लेना है कॉटन, उसे आप पानी में डिप करके उसके बाद अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लें। स्क्रब बनाने के लिए लेना है एक चम्मच दही, एक चम्मच चावल का आटा, एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, एक चम्मच शहद ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। यह स्क्रब डेड स्किन को रिमूव करता है, ब्लैक हेड्स को रिमूव करता है। इसे अपने फेस पे अप्लाई करें। अप्लाई करने के बाद इसे तीन से चार मिनट तक स्क्रब करें हल्के हाथों से। कॉफ़ी के यूज से स्किन सॉफ्ट और ग्लोइंग होती है। अगर फेस पे टैनिंग की प्रॉब्लम है तो यह भी दूर होती है। स्क्रब कर लेने के बाद इसे ठंडे पानी से वॉश कर लेना है। पैक बनाने के लिए लेना है दो चम्मच दही, दो चम्मच बेसन और थोड़ा सा इसमें हल्दी ऐड करना है। इन सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद इसे अपने फेस पे अप्लाई करना है। dahi se facial करने से फेस पर से दाग धब्बे दूर होते हैं, पिंपल के निशान दूर होते हैं। यह स्किन को सॉफ्ट ग्लोइंग बनाता है। इसे लगाने के बाद बीस मिनट तक रहने दें। बीस मिनट के बाद इसे ठंडे पानी से वॉश कर लेना है। ऐसा आपको वीक में दो बार करना है। कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से आप देखेंगे कि आपके फेस से दाग धब्बे दूर होंगे, आपका चेहरा फेयर, ग्लोइंग और स्पॉटलेस हो जाएगा। तो इसे आप एक बार ज़रूर करें।